हाँ तो भाई स्वागत है हमारी जनता का nighttalk के नए एपिसोड में। और ये जो nighttalk की जो जनता है ना, I am sure इसको बहुत मज़ा आता है अगर हम रिलेशनशिप की बात करते हैं, कपल में लड़ाइयों की बात करते हैं, कोई भी इसी के अराउंड कुछ बातें होती हैं तो। तो आज खास कपलों के बीच में क्या लड़ाइयाँ होती हैं, ठीक कैसे होती हैं, उनके इश्यूज़ क्या होते हैं, उस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Mansi शर्मा। तो let's begin Mansi. बताओ कोई बढ़िया एक्सपीरियंस अगर आपके पास कोई ऐसा कपल आया है कि यार मुझे ऐसी हीलिंग या रेकी चाहिए या फिर मुझे अपने टैरो कार्ड्स वो करवाने हैं, टेल मी समथिंग अबाउट हमारे इश्यूज क्या चल रहे हैं, तो कुछ बताओ।
First of all hello to all of you and हाँ बहुत सारे couples आते हैं। आई मीन टैरो में ना सबसे ज़्यादा couples ही आते हैं।
अच्छा।
एंड सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ हो रही होती हैं कि उसने मुझे ब्लॉक कर दिया, उसने मुझसे बात करनी बंद कर दी, वो किसी और को चीट कर रहा है। तो मुझे एक अपना इंसिडेंट याद है,
ये नहीं होता वो मुझे चीट कर रही है,
वो भी होता है। <laughs>
से दिस नो
मेंशन करनी पड़ेगी सारी चीजें।
हाँ मतलब मेरा पार्टनर मुझे चीट कर रहा है, ऐसे ऐसे ले लेते हैं, है ना, कोई भी हो सकता है।
गुड। हाँ
सो आई रिमेंबर मेरे पास एक कपल आई थी, शी वॉज मैरिड, नेम नहीं मेंशन करूँगी बट हाँ शी वॉज मैरिड। उन्होंने मुझे कहा कि चेक करके बताओ इज़ माई हस्बैंड लॉयल। मैंने कहा ठीक है, लोग पूछते हैं। तो मैंने बोला कि नो ही इज़ नॉट लॉयल। कहती ठीक है, तो मेरे पास कोई और पार्टनर है, बताओ ये लॉयल है। और वो जो उसका पार्टनर था, मतलब जो अफेयर था उस लेडी का, वो उससे पाँच साल छोटा था।
अच्छा।
So now she was double dating, the husband was also double dating and they were cool. तो आई वाज लाइक
तो फिर तो वो टेस्ट कराने ऐसे पूछ रहे हैं ये वही
वो वो टेस्ट कराने आई कि मेरा हस्बैंड लॉयल है नहीं, वो खुद नहीं है,
हाँ,
बेसिकली वो खुद को सेटिस्फाई कर रही थी कि मैं सही कर रही हूँ चीटिंग करके, और किसी का ठप्पा चाहिए था उसे कि चल अच्छा नहीं है ना, यही तो सुनना था।
उस दिन मुझे लगा कि टैरो करना शायद सही नहीं है, <laughs> ये सुनना पड़ेगा तो सही नहीं है।
क्यों घर उजाड़ रही है।
फिर मैंने उसे समझाया कि या तो दोनों बात करो या डाइवोर्स लो। तो ऐसे बहुत केसेस आते हैं। एक और केस था, मुझे याद है कि एक लड़की आई थी,
तो उस केस का क्या बना फिर, उसमें हुआ क्या?
उसमें ये हुआ पिछले केस में कि दैट गाय जिसको वो डेट कर रही थी, छः सात महीने बाद उसने ही उसको चीट कर दिया। तो she went back to her husband.
चीट पे चीट पे चीट।
तो कुछ ऐसा,
ये तो अलग ही खिचड़ी पकड़ गई।
ये ये था कुछ ऐसा सा अटपटा सा, एंड आई वाज लाइक ये क्या है।
तो हस्बैंड को नहीं मालूम पड़ा ना कि उसकी बीवी भी कहीं मुंह मार रही थी, उसको मालूम पड़ गया था।
नहीं, हस्बैंड को नहीं पता चला। It was just the wife.
ओ।
So they had a love marriage initially, and उनका क्या हुआ था कि जो लव मैरिज थी ना, उसमें एक दिन इस लेडी ने अपने हस्बैंड को डेटिंग साइट पे देखा था five years back. So that is how it started. तो rather than confronting her husband, इसने क्या किया, इसने खुद भी डेटिंग ऐप बना ली।
खुद ही चीट कर लिया कि मैं भी कर लिया,
Then the cycle went on, उसके मल्टीपल पार्टनर्स, उसके मल्टीपल।
टिट फॉर टैट कर दिया भाई। ये तो यार अलग ही सीन।
क्या लोग ना समझते नहीं है।
अच्छा ये किस्सा है कहाँ का, दिल्ली का ही है?
नहीं, ये दिल्ली का तो नहीं है ये uh, मतलब they are from they are Indians only लेकिन ये कपल बाहर रहते हैं। Right now they are
सभी सभी।
ज्यादा इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन मत दे, पता लग जाएगी।
नहीं नहीं, बहुत क्लाइंट्स
और कोई?
और uh, ऐसे तो बहुत सारे हैं बट आई थिंक जो ये मैं एक जेनरिक बताऊंगी, किसी के बारे में स्पेसिफिक नहीं बताऊंगी, बट एक जेनरिक था कि आजकल काफ़ी लोग इसलिए आते हैं, मुझे पार्टनर ने ब्लॉक कर दिया, वो मुझे अटेंशन नहीं दे रही है, वो मुझे अटेंशन नहीं दे रहा है, वो मुझसे बात नहीं कर रहा है। आई थिंक हमारे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स ये आती हैं कि हम ये रियलाइज़ नहीं करते हैं कि एक्चुअली आपको मतलब you know we find love, हम दूसरे की नज़रों में प्यार ढूंढते हैं, खुद से प्यार करने से बेटर हम सोचते हैं कि यार वो मुझे प्यार करे, वो इंसान मेरी वैल्यू करे, वो मुझे देखे, उसका एक मैसेज से हम हैप्पी हो जाते हैं, किसी के एक मैसेज से हम सैड हो जाते हैं। सो, ये एक बेसिक प्रॉब्लम्स आती हैं आजकल लव रिलेशनशिप में। मतलब अगर मैं स्पिरिचुअली भी उस चीज़ की बात करूँ, the day you love yourself, जिस दिन आप खुद से प्यार करोगे उस दिन आप किसी और से कर पाओगे। मैं ये बहुत अपने सारे क्लाइंट्स को एग्जाम्पल देती हूँ, वही कोट करूँगी। जैसे ये कप है, it's filled with water and the other cup is also filled with water. ये हमारी लव एनर्जी है, अगर मैं एनर्जेटिकली बात करूँ तो। अब सोचो आप सारा टाइम उसके बारे में सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोच रहे हो, सारा टाइम आप उसके मैसेज का वेट कर रहे हो, व्हाट्सएप पे ऑनलाइन है ऑफलाइन है, तो अपनी सारी एनर्जी उधर डाल रहे हो। एनर्जेटिकली जब वो बंदा आपको देख रहा है आप होलो हो, खोखले हो। सो ये प्रॉब्लम्स आती है। जब कभी भी नोटिस कर लेना, आपने अपनी लाइफ में नोटिस किया होगा, जब भी हम किसी चीज़ के पीछे पड़ना छोड़ देते हैं ना, वो हमारे कदमों में ही आ जाती है। मतलब मैं किसी इंसान की बात नहीं कर रही, एक जनरल स्टेटमेंट बता रही हूँ। तो ये प्रॉब्लम होती है खुद से प्यार ना करके दूसरों में प्यार ढूंढ।
कुछ लोग ये कहते हैं अगर तुम्हें कोई चीज़ चाहिए तो उसके पीछे हाथ धो के पड़ जाओ।
वो मेरे ख्याल से करियर वाइज होती है।
नहीं,
लेकिन अगर तुम्हें कोई पार्टनरशिप चाहिए, पार्टनर,
रिलेशनशिप वाइज होता है कि छोड़ दो अपने आप ठीक हो जाएगा, होगा तो, या अपने आप आ जाएगी।
हाँ पार्टनर वाइज ये नहीं होता कि उसके पीछे ही पड़ जाओ।
आप खुद सोचो ना कि अगर आप किसी को डेट कर रहे हो या आप कोई भी किसी को डेट कर रहा है, कोई आपके सर पे ही बैठा हुआ है चौबीसों घंटे, हाउ विल यू फील? ये क्यों कर रहा है, वो क्यों नहीं कर रहा है, काम क्यों कर रहा है, मुझसे ही बात कर। So that is how you don't grow. लोग ऐसे कहते हैं ना कि करियर करियर ही करेंगे, रिलेशनशिप तो हमें रोकता है। ऐसा नहीं होता। अगर एक राइट पार्टनर जो आपको हेल्प करे, वो चीज़ हमेशा हेल्प आउट करती है। मतलब मुझे ऐसा लगता है एक सही पार्टनर वो होता है जो आपको ग्रो करने में हेल्प करे। अगर किसी के साथ रह के आप डिग्रेड हो रहे हो, आपको ये हो रहा है कि मुझे ये नहीं करना चाहिए, then that's not the relationship.
तो तुम्हारे हिसाब से वो चीज़ हम परखें कैसे?
परखे कैसे हैं? बहुत आसान होता है। अगर कोई बंदा जेन्युइन है तो उसकी आंखों में दिखता है, हम देखते नहीं है।
जेन्युइनली हम देखते ही नहीं है but it's very much evident बाकी एक्शंस में तो दिखता ही है। कौन आपके साथ कैसे रह रहा है, कौन आपसे कैसे बात कर रहा है, कौन आपके फ्रेंड्स के साथ मतलब रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा होता है अच्छा बे, मेल बेस्ट फ्रेंड नहीं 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 ये तो नहीं होना चाहिए। <laughs> मेरे साथ तो बहुत हुआ है कि नहीं मेल बेस्ट फ्रेंड है तो हर लड़के को मतलब अगर मेरी लाइफ में पार्टनर रहा है तो उसे मेरे मेल बेस्ट फ्रेंड से ज़रूर दिक्कत होती
तो सही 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 राह पे है वो।
एकदम सही पॉइंट है ये, होनी भी चाहिए।
इसमें आप गलत नहीं हो ना मेल बेस्ट फ्रेंड के इंटेंशन आपके पार्टनर को पता है।
पर वो सही थे।
वो तो आपको लगता है ना।
अरे वो तुम्हें पता है, वो उसको पता है कि सही नहीं है मेरी इंटेंशन
सही है।
यार लड़कों को लड़कों का पता रहता है।
बट कभी कभी जेन्युइन फ्रेंड्स भी होते हैं।
हाँ जेन्युइन फ्रेंड्स भी होते हैं।
तो अंडरस्टैंड होना चाहिए ना मैं लड़की हूँ मेरे पार्टनर की फीमेल फ्रेंड है।
तो जेन्युइन जेन्युइन फ्रेंड्स अलग एक टर्म है मेल बेस्ट फ्रेंड अलग।
अलग वो टर्म ही अलग है एक।
वो आप लोग अग्री नहीं करोगे अब।
अब नहीं कभी नहीं।
वो करना ही नहीं अग्री अग्री क्यों करना है? वो है तो है अजीब चीज़।
अब ऐसे तो लड़कों की भी फीमेल बेस्ट फ्रेंड्स होती हैं। कुछ लड़कियाँ स्टैंड करती हैं कुछ लड़कियाँ नहीं करती।
बॉयज़ की फीमेल बेस्ट फ्रेंड
हाँ मैं भी तो
बॉयज़ की कहाँ ही होती है फीमेल बेस्ट फ्रेंड वो
नहीं होती है वैसे पता है डिपेंड करता है बट
बट हाँ मतलब वो है कि सबको अपनी लिमिट्स पता होती हैं। तो अगर किसी बॉयफ्रेंड को तुम्हारे मेल बेस्ट फ्रेंड से प्रॉब्लम है तो मतलब उसने मेल बेस्ट फ्रेंड की कोई हरकत तो देखी है तभी वो प्रॉब्लम है।
हाँ that is
ऐ या तो तुम मतलब प्रॉब्लम कब होती है?
वो कुछ ज़्यादा ही अंदर घुस
जब तुम उसके अवॉइड करके उसके
नहीं मेरे केसेस में ज़्यादा नहीं हुआ बट मैंने ये जनरली देखा है। मतलब ये मेरे केसेस में ज़्यादा नहीं हुआ बट मैंने ये जनरली देखा है कि मेल बेस्ट फ्रेंड या ये चीज़ें बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है।
यार वो होती इसलिए क्योंकि आप जब प्रायोरिटाइज करते हो ना अपने बॉयफ्रेंड से ऊपर नहीं आज मैं इसके साथ जा रही हूँ या एक सेकंड उसका कॉल आ रहा है और ये जब चीज़ें होने लगती है तो मेल बेस्ट फ्रेंड हाईलाइट हो जाते हैं।
हाँ, वो तो इंसान के ऊपर होता है।
खास तौर पे जब बंदा घर नहीं आ सकता लेकिन मेल बेस्ट फ्रेंड कमरे तक आ सकता है।
देखो वो
ये है ये है असली जड़ ये है।
असली जड़ ये है।
वो सिवियर केसेस हैं इट्स नॉट
क्या कर है कमरे में जाके?
बाहर बात कर ले जो करनी है ड्राइंग रूम में माँ बाप के आगे।
हाँ तो मैं तो भारी करती हूँ मेरा तो <laughs> मेरा कभी ऐसा कुछ नहीं हुआ बट हाँ।
अच्छा ये बताओ जैसे couples आते हैं अपनी प्रॉब्लम लेके तो ये टैरो में और रेकी में लव हीलिंग टर्म है क्या होता है love healing?
हाँ जी। हाँ जी। Actually before going to love healing हम लव हीलिंग जाने से पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि हीलिंग्स हैं क्या। काफ़ी बार मैंने ये सुना है मतलब थोड़ा सा ऑफ द टॉपिक बात है कि टैरो रेकी आजकल नया वे है to earn money I heard this healings basically क्या होती है? Healings is a way to heal someone जैसे डॉक्टर है थेरेपिस्ट है let's not go to doctor जैसे थेरेपिस्ट होता है, आजकल हम काउंसलिंग लेते हैं मेंटल इलनेस है, बहुत लोग कहते हैं कि नहीं नहीं, ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं नहीं, ये तो ज़रूरी नहीं है, ऐसा नहीं होता। आपको भी पता है कि मेंटल इलनेस एक टर्म है। काफ़ी लोग बोलते हैं, नहीं नहीं, आपको तो कुछ नहीं हुआ, ये तो पागलपन है, ये तो कुछ नहीं है। ऐसे ही एनर्जेटिकली चीज़ें वर्कआउट करते हैं। मैं आपको अभी भी फील करा सकती हूँ, आपके हाथ में भी एनर्जीज हैं।
बैठे बैठे, मतलब you can feel in your hands and there are energies. So talking about love healing, जो अपनी लव हीलिंग होती है, लव हीलिंग डिपेंड करता है आपको क्या चाहिए। काफ़ी लोग खुद से प्यार नहीं करते, so healings are done in different forms. Lama फेरा होती है, रेकी होती है, कैंडल हीलिंग होती है, एंड मेडिटेशन से भी आप खुद को हील करते हो। तो हीलिंग्स बहुत तरह तरह की होती हैं। इट इज़ जस्ट दैट आपको पहले ये समझना है कि वो क्या है। और अगर हम समझने जाएं, अगर मैं आपसे रेकी जो आपने मुझे पूछा उसकी बात करूं, so reiki is a healing जो हमारी बॉडी में हैंड्स में एनर्जी होती है, सबके हैंड्स में एनर्जी होती है। कभी देखा है कि हम घर में सो रहे होते हैं, कभी कोई हमारी मॉम डैड आके हमारे सर पे हाथ रख देते हैं, we feel little better. Sometime the gesture makes us feel little better, तो वो रेकी है।
माँ तो कभी भी हाथ रख दे अच्छा ही लगता है। तो
और पापा रख दे तो तो लेगा क्योंकि रखते नहीं ना वैसे।
<laughs> बट हाँ, इट इज़ रेकी.
तो आ, आप कह रहे थे अभी फील करा सकते हो कुछ, जल्दी हो सकता है, करें कुछ?
हाँ, विद इन अ मिनट हो सकता है। यू हैव टू
करो भाई,
क्या करना है? हाथ जोड़ने?
ऐसे हाथ पकड़ना है, हाथ नहीं जोड़ने, जोर से रब करना, बहुत जोर से।
ठीक है, ये तो स्कूल में करा था पांचवी क्लास में।
गरम हो गए।
हाँ, तो उसको रब किया।
अरे गर्मी पहले ही हो रही है।
उसके बाद जस्ट से कि रेकी एनर्जी कम टू,
ओ
ये बोलना है, मन में बोलना है।
हाँ हाँ,
मन में या लाउडली?
या तेज बोलना है?
जैसे आप
रे की एनर्जी कम टू मी।
<laughs>
की एनर्जी कम टू मी।
उसके बाद आपको एक बॉल जैसा फील होगा, हल्का हल्का
बॉल बनानी है हाथों से।
आपको फील हो जाएगी एक वाइब्रेशन जो आपके हाथों को रोकेगी। इसके बाद, इसके बाद इसमें हम मंत्रास डालते हैं किसी और को हील करने के लिए, जैसे कोई तबीयत ख़राब है, बेसिकली हम बॉल जनरेट करते हैं, we generate a ball in our healings, जो आप रेकी कह रहे हैं उसमें हम बॉल जनरेट करते हैं, we generate a ball and फिर वो बॉल जैसे डिस्टेंस है, यहाँ पे कोई लंदन का क्लाइंट है, उसे हीलिंग चाहिए, तो वो बॉल में मेडिटेशन एंड विजुअलाइजेशन यानी कि थिंक करके उसको I will transfer to that person so that that person gets healed. Of course ये फ्रिक्शन है, ये साइंस, एनर्जी की कोई लिमिट नहीं है, energy is limitless.
तो इतनी दूर तक एनर्जी ट्रैवल कर सकती है कि लंदन तक तुम हील कर रहे हो। अच्छा,
Of course that is science, जो आपने बोला वो साइंस है। विचक्राफ्ट भी तो अकल्ट साइंस है, this is also science only. The way you think about it, the way you deal with it, जैसे आप उसको समझते हैं, जैसे आप उसको करते हैं, मंत्रास के साथ, चीज़ों के साथ एंड मेडिटेट करके, दिस फ्रिक्शन जो एनर्जी आपने फील करी, ये एनर्जी है। साइंस भी एनर्जी ही तो है, एवरीथिंग।
तो मंत्राज संस्कृत के होते हैं या कौन सी लैंग्वेज में?
Uh, जो मैंने सीखी है reiki are of different type, reiki अलग अलग तरह की है। मैंने उस सही, उस सही रेकी सीखी है। बेसिकली वो मैं उसमें ना बुद्धिज़्म से रिलेटेड है, तो उसमें अलग अलग तरह के मंत्रास हैं, जैसे चौकरे हो गया, this is a mantra you have to chant. So हर चीज़ के अलग सिम्बल्स हैं। Reiki is all about symbols. Mantra से ज़्यादा मैं बोलूँगी it is more about affirmation and symbols. So symbols हम माइंड में मैनिफेस्ट की तरह या फिर मेडिटेट की तरह विजुअलाइज करते हैं हम सिम्बल्स को, एंड धीरे धीरे वो सिंबल पास ऑन होते हैं उस पर्सन को। तो वो लव के लिए, रेकी सबसे ज़्यादा हेल्थ के लिए यूज़ की जाती है रादर देन लव।
सो, हाँ लव के लिए भी कर सकते हैं।
तो लव में क्या होता है, जैसे सपोज मैं आपके पास आया, मैंने कहा मेरा पार्टनर मुझे अटेंशन नहीं दे रहा, तो आप मेरी हीलिंग करोगे या उसकी हीलिंग करोगे?
जैसे कि दो पार्टनर्स हैं। मैं उस कनेक्शन की हीलिंग करूँ।
तो आपको दोनों की फोटोज चाहिए होंगी,
फोटोज नहीं तो नाम विजुअलाइज करना है।
दोनों के।
हाँ जी दोनों के।
अच्छा नाम से हो जाएगा काम?
नाम पूरा होना चाहिए। मतलब कुछ ऐसा जो
अब जैसे शुभम गांधी भी बहुत सारे लोग होंगे,
हाँ तो वही मैं पूछ रहा हूँ।
फोटो तो जरूरी होगी ना, क्या पता कोई और शुभम गांधी हील हो गया हो।
नहीं ऐसा
क्योंकि सेम नाम से बहुत लोग हैं ना बिकॉज़ इसलिए मैंने पूछा।
स्पेसिफिक नेम होता है जैसे किसी का इंस्टाग्राम हैंडल हो गया वो उसी बंदे का होगा तो उसको भी रख सकते हैं। जैसे अगर फोटोज अवेलेबल
तो इंस्टा हैंडल देना पड़ता है क्या?
नहीं नहीं फोटोज हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है ठीक है।
इफ़ इन केस वो अवेलेबल नहीं है।
अगर फोटोज नहीं है then it can be number phone number एक इंसान का एक ही होता है।
फोन नंबर से भी हो जाती है,
इट इज जस्ट दैट जो चीज़ उस बंदे को सिंबलाइज
जो मतलब उस
जो एसोसिएट करती है उससे वो होनी चाहिए।
हाँ जी जो जो उस बंदे को डिनोट करती है कि ये ये है।
गॉट इट।
ऑल राइट
अच्छा उस पे दोबारा आते हैं एक बार, वो चीटिंग वाले उस ये पता क्या, ये कैसे पता लगता है?
हाँ जी।
तू अभी कर सकती है लाइव की, जैसे हम में से किसी पर टेस्ट करके कि सपोज मैं चीट कर,
पर पार्टनर कहाँ है?
पर आपका पार्टनर का है।
वो मैं चेक करता ना यार,
नहीं नहीं सो अगर मुझे आप पे चेक करना है तो मुझे
तो वो पता चल जाता ना कि तू सिंगल है, तू झूठा ही टेस्ट ले रहा है।
नहीं नहीं
पता लग जाता।
नहीं अगर ये जैसे मान ले
क्या पता ना ये बोलती कि तू चीट कर रहा है, फिर मैं बोलता कि नहीं मैं तो सिंगल हूँ, ये ऐसा भी तो हो सकता था।
नहीं सो बेसिकली
यार अब तुम कार्ड से झूठ बोलो और वो तुम सोचो कि वो डिटेक्टिव है, तो वो तो ऐसी कोई एनर्जी नहीं है ना यार। मतलब तुम्हारा इंटेंशन भी तो प्योर होना चाहिए पूछने का।
very true but in that case अगर आप पूछते तो आप मुझसे किसी और का पूछते क्या वो मुझ पे चीट कर रही है?
अच्छा हाँ,
आप ये थोड़ी पूछोगे मैं चीट कर रहा हूँ।
वो तो आपको पता है कि मैं चीट कर रहा हूँ कि नहीं कर।
So when you do a tarot reading वो गाइडेंस है basically that is a guidance.
पर वो हाँ
But ऐसे पॉसिबल तो है ना कि कोई ऐसे झूठ मूठ आके किसी का भी नाम लेके बोलता होगा।
हाँ चेक करने के लिए कि
तब तो टैरो तब तो तब तो टैरो कार्ड सही बताएँगे।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। बहुत लोग आते हैं। सो टैरो में क्या होता है एनर्जीज होती है जो कि थ्री डेज से लेके थ्री मंथ्स तक सॉरी ट्वेंटी वन डेज से थ्री मंथ्स तक सेम रहती है। उसके बाद चेंज हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल आपने मुझसे पूछा आपका आइल्स का एग्ज़ाम है आपने मुझसे पूछा कि क्या मैं ये एग्ज़ाम क्लियर कर पाऊँगा और आप अभी बिल्कुल पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो आंसर नो आएगा। बट अगर आप ट्वेंटी वन डेज में मेहनत करने लग जाते हो सो टैरो रीडिंग गलत साबित होगी क्योंकि आपने एनर्जी चेंज करी है। सो टैरो गाइडेंस है फ्यूचर नहीं है आपका। इफ़ यू वांट इट वो होगा अगर आपको नहीं चाहिए तो वो नहीं होगा। टैरो ये है। टैरो को लोग ये समझते हैं कि नहीं नहीं ये तो फ्यूचर है। नहीं पॉसिबिलिटी है जो आप आज कर रहे हैं उसके हिसाब से आपका कल क्या होगा।
हम्म
अच्छा जैसे आपने सबसे पहला एग्जांपल बताया था कि लड़की आई थी उसने पूछा था कि तो कितना श्योर थे आप कि उसका बॉयफ्रेंड चीट कर ही रहा है?
हम्म। सो, आप एक ही कार्ड नहीं निकालते हो आप तीन निकालते हो। मतलब हर बंदे की रीडिंग करने का तरीका अलग होता है। आप सिर्फ एक कार्ड नहीं निकालते हो आप तीन कार्ड निकालते हो आप चार कार्ड निकालते हो।
अगर आप मतलब इनमें डोमिनेशन ऑड नंबर्स में चलती है वन थ्री फाइव अगर मैं थ्री निकाल रही हूँ जो दो मेजर कार्ड्स होंगे if it is a yes if it is a no so उसके हिसाब से ही हम उस चीज़ को जज करेंगे। I was always जब भी आप टैरो रीडिंग करते हो आप 90 परसेंट श्योर होते हो आई वाज 90 परसेंट
मतलब ये हर चीज़ हर किसी के लिए अगर कोई हस्बैंड वाइफ है boyfriend girlfriend long distance boyfriend girlfriend दूर दूर बैठे हैं मतलब हर चीज़।
हाँ।
इसमें ये भी है कि अगर मैं आगे पूछूं कि मेरी गर्लफ्रेंड जो आगे बनेगी या वाइफ आगे बनेगी वो मेरे पे चीट कर सकती है यानी वो मैं पहले जान सकता हूँ?
पहले कैसे जानोगे जब जो जो इंसान आपकी ज़िंदगी में नहीं है आपकी एनर्जी में नहीं है उसकी एनर्जी कैसे पिक कर लेंगे?
नहीं तो लेकिन मेरे बारे में तो पता लग जाएगा ना कि अच्छा हाँ इस बंदे के साथ चीटिंग हो सकती है, ऐसा कुछ तो पता लग
आपका रिलेशन हाँ
ये चीज़
सकता है।
ऐसा पता चल जाएगा कि पॉसिबिलिटी है आपके साथ चीटिंग हो तो केयरफुल रहो।
पॉसिबल है?
तो ये आप बोल ये, ये तो पता चल जाएगा ना आपको कि आप केयरफुल रहना।
गाइडेंस आ सकती आप केयरफुल रहना। कोई भी टैरो रीडर या कोई भी इम्पैथ जिसे हम कहते हैं स्पिरिचुअल वर्कर होता है वो कभी आपको नेगेटिव्स नहीं बताएगा उसे दिखेंगे तो भी।
अच्छा।
क्योंकि अगर आपके साथ सपोज़ कुछ गलत होने वाला है मुझे दिख रहा है मैं आपको बताऊँगी आप और पैरानॉइड हो जाओगे आप और ऐसे हो जाओगे कि वो आप अट्रैक्ट ही कर लोगे नहीं भी होना होगा तो।
सोच सोच के और गलत करवा लोगे।
मैं घुमा कर बताऊँगी कि ऐसे हो सकता है आप केयरफुल रहना।
शुभम जी को ज़्यादा पता है लगता है पहले से।
करी हुई है क्या आपने टैरो रीडिंग?
बेसिक नेचर है यार इंसान का।
तुम्हें चेक करवानी है और तुम्हारे लिए पूछ रहा था कि आने वाली
चलो कुछ लाइव हो जाते हैं।
कुछ लाइव करते हैं क्या करते हैं बताओ।
यही ची, यही चीटिंग का ही कर लेते हैं ना टेस्टिंग क्या हो
यार लेकिन उसके लिए पार्टनर होना चाहिए ना ब्रो।
आप मुझे किसी और का पूछ सकते
आ होने वाले की।
बट उसमें ऐसा कुछ सीन है क्या कि फॉर एग्जांपल जैसे हमारा कोई पार्टनर बनने वाला है उसको हम यस बोलें या नो नो बोलें तो उस टाइम फिर हम आपको बताएँगे कि उसका नाम या ये है वो उसमें वर्क करता है।
हाँ ये पूछ उसका नाम क्या है उसका डेट ऑफ़ बर्थ क्या है? हाँ क्योंकि आपके माइंड में ना फॉर एग्जांपल मुझे कोई लड़का पसंद है और मैं सोच रही हूँ कि क्या मुझे इसके साथ जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए तो मैं कार्ड्स में देखूँगी इसका नेचर कैसा है इसकी कंपैटिबिलिटी मेरे साथ कैसी है। चीट तो बहुत बाद में आता है वो मुझे सहन भी कर पाएगा या नहीं <laughs> तो वो सब चेक करके ही आई डिसाइड सो सेम आप सोच सकते हो क्या ऑल्सो कभी कभी ना ऐसा होता है बहुत रिलेशनशिप्स में कभी कभी सामने वाला एफर्ट डालता है लगता है कि यार ये तो मुझे पसंद करता है फिर फिर एफर्ट डालना बंद कर देता है तो समझ नहीं आता पसंद करता है कि नहीं करता है ये सबके साथ हुआ है। ये कहीं ना कहीं हम सबने फेस किया है कि करता है नहीं करता। उस टाइम पे ऐसा होता है कि क्या हमें और एफर्ट डालने चाहिए या हमें छोड़ देना चाहिए। सो, उसके लिए हम टैरो यूज़ करते हैं।
अच्छा एक चीज़ और बताओ मुझे, जैसे हम लव हीलिंग की बात कर रहे थे, आपने बताया था कपल पे कनेक्शन पे काम होता है, तो इसके कभी कोई रिजल्ट्स आए हो जो पॉजिटिव रिजल्ट्स आप शेयर कर सकते हो, कोई स्टोरी?
कनेक्शन पे। डेफिनेटली ऐसे तो बहुत सारी स्टोरीज हैं मतलब मैं थक जाऊँ।
तो मतलब क्या होता है, इम्पैक्ट क्या होता है कि मतलब वो दोनों आपस में उन्हें फिर से प्यार होने लगता
इम्पैक्ट ऐसे होता है।
मतलब कोई एक, एक कोई
है या केयर करने लगते हैं या एक पार्टनर एफर्ट करने लगता है, होता क्या है
कोई एक लाइव एग्ज़ाम कोई एक अच्छे एग्जांपल के साथ समझा दो जो आपके ही क्लाइंट हो जो
जिसका रिलेशनशिप आपने सुधारा हो, मतलब या टैरो एनर्जीज रेकी हीलिंग से सुधरा हो।
सो, ये क्लाइंट है मेरी राइट now अभी ये आई थिंक जकार्ता में है। एंड uh, जब इसने मुझे कांटेक्ट किया था ये बहुत टॉक्सिक रिलेशनशिप में थी इसका पार्टनर इसको अब्यूज़ करता था। मतलब मतलब it was a very toxic connection बहुत ज़्यादा परेशान थी। तो मैंने उसको बोला कि इस कनेक्शन को तुम छोड़ दो।
क्योंकि एज अ पर्सन तो मैं उसको यही एडवाइस दूंगी, यही गाइडेंस दूंगी कि आप एक ऐसे बंदे के साथ मत रहो जो आपको मार रहा है, आपके साथ बदतमीज़ी कर रहा है, आपको एक ऐसे रिश्ते में रहने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हम कभी कभी ऑब्सेस्ड हो जाते हैं अपने रिश्तों में। सो, वैसा सा ही कुछ हुआ, वो ऑब्सेस्ड थी तो उसने कहा कि can we do something to make him better. तो मैंने कहा देखो आई कैन ट्राई, क्योंकि हीलिंग्स और स्पेल्स कभी गारंटीड नहीं होती हैं। क्योंकि हीलिंग स्पेल्स के बारे में अगर छोटा सा बताऊं, मैं यहाँ पे एक रिचुअल कर रही हूँ, जैसे हम पूजा करते हैं, ये लगा लो पूजा करते हैं, मैं यहाँ पे एक रिचुअल प्रेयर्स कर रही हूँ कैंडल्स के साथ बैठ के कि इनका कनेक्शन ठीक हो जाए, उसमें मैं रेकी डाल रही हूँ, लामा फेरा डाल रही हूँ, या बस कैंडल हीलिंग और प्रेयर कर रही हूँ, वो मेरे ऊपर है। आगे उस बंदे के माइंडसेट के भी ऊपर है, वो कितना उस चीज़ को ट्रस्ट कर रहा है या कर रही है, कितना उसको मान रही है। तो इस लड़की, मतलब आई विल ऑलवेज से कि लड़की बहुत अच्छी थी, उसका पूरा फेथ था मुझ पर। मैंने ये रियलाइज़ किया है कि उस लड़के ने आफ्टर थ्री मंथ्स, तीन महीने का टाइम लगा, इलेवन से ट्वेंटी वन डेज़ तक वो रिचुअल चला। मतलब मैं रोज़ उठती थी, मेडिटेट करती थी उस रिश्ते पे। मेरे पास उसका मैसेज भी है, अभी भी है, वो लड़की है, शी इज़ देयर, मुझे आज भी मैसेज करती है। वो लड़का ने उस तीन महीने के बाद कभी उस पर हाथ नहीं उठाया आज तक। एंड ही अपोलोजाइज्ड, उसने उसको सॉरी बोला कि देखो मेरे से गलती हो गई एंड ये नहीं होना चाहिए था। I know ये बहुत डिफिकल्ट टू बिलीव है कि ऐसा हो भी सकता है, फिर तो उसका कुछ चल
मुझे लग रहा है उसका कहीं और चल रहा था, फिर वो ब्रेकअप हो गया, फिर अब वो सुधर गया कि ठीक है मेरे लिए तो यही बड़ी
<laughs> अब मानो तो भगवान है, ना मानो तो पत्थर है, वो वाली बात है ये। सो, हाँ, कहीं ना कहीं ये चीज़ वर्क करती है। एंड उसके बाद उस लड़के ने कभी भी उसके साथ टॉक्सिक बिहेव नहीं किया। एंड uh, नाम तो नहीं बताऊंगी लड़की का, लेकिन हाँ मुझे बाबा याद आ रहा है, <laughs> मैं रोक रही हूँ खुद को। लेकिन हाँ, ये मैंने ऑब्जर्व किया है कि हीलिंग्स वर्क करती हैं अगर आप बिलीव करो तो। अगर आप नहीं बिलीव करोगे तो वो नहीं वर्क करेगी। लव की जगह अगर करियर भी हम ले लें तो अगर आप एफर्ट नहीं डालोगे तो नहीं करेगी। हाँ, मैंने उस लड़की को एक्सटर्नल एडवाइस दी थी कि अब तो उसको भाव देने बंद कर दे, अब तो उससे बात करना छोड़ दे, नाउ प्रायोरिटाइज, वही self love, now prioritise yourself. तो वो है, कह सकते हैं, मेरे बहुत दोस्त बोलते हैं मेरे को।
लव गुरु वाली चीज बेसिक।
<laughs>
तो हाँ, अगर कोई ऐसे एक्सटर्नल टिप्स आप हमारे व्यूअर्स को दे पाओ, अगर कोई गर्ल्स या बॉयज़ रिलेशनशिप में, टॉक्सिक रिलेशनशिप में फंस चुके हैं।
तीन चीज़ें हैं जो मैं हमेशा बोलती ही हूँ अपने हर क्लाइंट्स को, और मैं यहाँ भी व्यूअर्स जो हैं या जो भी मुझे सुन रहा है मैं उसको यही बोलूँगी। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आप कहीं ना कहीं, जैसे मैंने पहले मेंशन किया कि आप खुद को मत खोना, आप कभी भी खुद को उस रिश्ते में खोना मत। क्योंकि हम क्या करते हैं ना, हम एक you know एक डेजर्ट कैसे सर्व होता है, एक प्लेट में डेजर्ट डाल के हम लास्ट में बेस्ट मील की तरह सर्व कर देते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम अपने आप को एज अ बेस्ट पर्सन, मैं यहाँ लड़का लड़की नहीं बोल रही हूँ, कोई भी, हम जब भी बेस्ट पर्सन की तरह सर्व करते हैं खुद को, सामने वाला हमें टेकन फॉर ग्रांटेड लेता है। वो हमें ऐसे ट्रीट करता है जैसे कि ये तो है ही, चाहे वो अगर कितनी मेहनत कर ले, हमें उसे हम उसे शायद ना मिले, बट इन दिस वे वो हमें ऐसे ही ट्रीट करेगा। सो, सबसे पहली बात, चाहे आपको दस साल क्यों ना हो जाए, आप अपनी वैल्यू करते रहो, आप खुद को वैल्यू करते रहो, आप खुद को प्रायोरिटाइज करो कि नहीं मुझे जिम जाना है तो जाना है, मुझे वर्कआउट करना है तो करना है, मुझे पढ़ाई करनी है तो करनी है, मुझे जॉब पे जाना है तो जाना है। पहली एडवाइस तो ये है कि हमेशा खुद को प्रायोरिटाइज करो। दूसरी एडवाइस ये है कि जब भी बात लव की आती है ना, हम भूल जाते हैं बाकी दुनिया को, करियर पे ध्यान नहीं जाता, फ्रेंड्स पे ध्यान नहीं जाता, फैमिलीज पे ध्यान नहीं जाता। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें हर चीज़ पे ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। एंड जो हमारी थर्ड एडवाइस है वो ये रहेगी कि हमेशा अपने पार्टनर की वैल्यू करो, जितनी खुद की करते हो उतनी ही सामने वाले की वैल्यू करो और देखो वो आपकी कितना कर रहा है। मतलब लव रिलेशनशिप में सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि हम उस रिश्ते में खुद से जितना प्यार करते हैं, सामने वाला भी हमारी हर चीज़ से प्यार करे। मतलब ज़रूरी नहीं है ना कि कोई, मतलब एक एग्जाम्पल देती हूँ कि इस लड़की का नेचर तो बहुत अच्छा है, मतलब मैं लड़की हूँ तो मैं लड़कियों का ही दूंगी कि इस लड़की का नेचर तो बहुत अच्छा है, ठीक है, बहुत प्यारी है, ये तो बात करने में अच्छी है, एडजस्टिंग है।
क्यों लड़ हाँ ठीक है चल।
हो सकता है उसमें गुस्सा भी बहुत हो, हो सकता है उसमें आ, वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड रहती हो, तो किसी के फ्लॉज से भी प्यार करना चाहिए। Like example boys, boys caring हो जाते हैं, नर्चरिंग हो जाते हैं, बट अगर फॉर एग्जाम्पल आपका पार्टनर थोड़ा सा इनसिक्योर भी है तो उस चीज़ की भी रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि अगर ये इनसिक्योर भी है तो उसके पीछे की वजह समझनी चाहिए। अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कनेक्शन में।
इनसिक्योरिटी के भी फिर वहाँ पे लेवल होना चाहिए।
हाँ ऑफ कोर्स बैलेंस तो मैंने आपको बोला ही।
ये नहीं है।
लेकिन बस ये कि अगर लड़का इनसिक्योर हो रहा है तुम्हारे लिए तो भाई सच्चा प्यार करता है वो लड़का।
मुझे लगता है बॉयज़ थोड़े से सेल्फलेस होते हैं when it comes to relationship and love.
हाँ।
वो थोड़ा सा ना अपना सब कुछ लड़की के लिए अगर सच्चा प्यार करते हैं ना, कर देते हैं न्यौछावर हर चीज़।
हाँ। न्योछावर कर देते हैं अपने आप को लड़की थोड़ा आगे पीछे का सोचती है अपना, अच्छा कैलकुलेटिव चलती है थोड़े लड़की।
हर लड़की नहीं, वही बहुत जेनरिक स्टेटमेंट हो गई है। लड़के भी जब जब लड़के सीरियस होते हैं, एक्चुअली आपने सही बोला, जब लड़के सीरियस होते हैं ना तब न्यौछावर करते हैं।
हाँ।
बट हाँ मुझे ऐसा लगता है कि जो लड़कियां हैं अगर वो सीरियस है तो वो काफ़ी चीज़ें छोड़ देती है। मतलब आप बोल रहे हो ना आगे पीछे का सोच के चलती है, हर लड़की नहीं सोचती।
नहीं लड़, मैं कह रहा हूँ लड़की सीरियस भी होती है तो भी आगे पीछे का सोचती है, लड़का सीरियस होता है तो नहीं सोचता।
हर लड़की नहीं।
और ये हम इसलिए बोल रहे हैं कि हम अपनी बात कर रहे हैं क्योंकि हम भी लड़के, हमें पता है।
मैं भी यहाँ पे अपनी बात कर रही हूँ, मैं इसीलिए बोल रही हूँ कि <laughs> लड़कियाँ भी हंड्रेड परसेंट देती हैं अपना इन्वेस्टमेंट उस कनेक्शन में, अपने आप को न्यौछावर जैसे आपने कहा करती हैं, लेकिन जब एक एक हार्ट ब्रेक हो जाता है ना वो, उसके बाद आई डोंट थिंक कि कोई कर पाता है उसमें इन्वेस्ट।
नहीं, लेकिन वैसे आपने जो तीन पॉइंट्स बताए वो बहुत सही बताए हैं, और अगर हर बंदा और बंदी ये फॉलो करे ना तो रिलेशनशिप में
हाँ।
हीलिंग की ज़रूरत नहीं।
हीलिंग की ज़रूरत होगी नहीं और मतलब कुछ इश्यूज भी खास आएंगे नहीं
बिल्कुल नहीं हो।
हाँ।
अगर हर एक बंदा ये फॉलो करे।
हीलिंग की भी बात नहीं है।
यार ये तो फिर परफेक्ट होने वाली बात हो गई ना, अब वो कहाँ ही हो पाता है कोई भी।
हीलिंग की भी बात नहीं है। अगर लोग इस चीज़ को समझ जाएं तो लोग थेरेपिस्ट के पीछे नहीं भागेंगे। जितनी थेरेपीज चलती हैं, मेरे को मेरे बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं जिनको मैंने थेरेपीज लेते हुए देखा है just because of a heart break. Female भी हैं, मेल फ्रेंड्स भी हैं। मेल तो नहीं लेते थेरेपीज उतनी, but I have seen my female friends taking therapies because एक लड़का चला गया अनसेड। ऐसा भी मैंने बहुत देखा है कि लोग ब्रेकअप के बाद इतने बिखर जाते हैं कि वो अपने करियर को वापस पुटअप नहीं कर पाते हैं। मैंने ये भी देखा है, मैंने इस चीज़ को भी एक्सपीरियंस किया है। एंड मैंने ना, मतलब ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है, मेरे मेरी एक क्लाइंट है, she is sixty five.
Okay.
So इनकी स्टोरी बहुत डिफरेंट है, मेंशन uh, तो नहीं करूँगी, then it will be very obvious. तो she is sixty five, it was her second marriage, right? उनकी दूसरी शादी थी, लव मैरिज थी। फर्स्ट वाली मैरिज तो बहुत ही टॉक्सिक थी कि उनके हस्बैंड और उनकी बेटी कार में बर्न हो गए थे उनके सामने। So she has seen that, of course बहुत बहुत कुछ देखा है उन्होंने अपनी लाइफ में। तो उनकी सेकेंड लव मैरिज थी जो उन्होंने at the age of forty forty one की होगी। When she contacted me she was sixty sixty five के बीच में, I guess sixty four somewhere, whatever, वही सिक्सटीज़ की एज में। टैरो से पहले मुझे भी यही लगता था कि एक एज आती होगी, लोग शादी कर लेते होंगे, हो गई डिज्नी स्टोरी। ऐसा नहीं होता। लोग शादी के बाद भी खुश नहीं है। थर्टी थर्टी फाइव कोई एज मैंने आज तक नहीं देखी। मैं आई थिंक मैं टैरो प्रैक्टिस थ्री प्लस ईयर्स से कर रही हूँ और uh, आता मुझे काफ़ी पहले से, but as a practice it's been three years let's take. तो तीन साल से मैं कर रही हूँ और उसके तीन साल में इतने लोग आए हैं और इतने लोगों में मैंने ये देखा है कि इट्स नॉट कि सिर्फ यंगस्टर ही कर रहे हैं या सिक्सटीन से अट्ठाईस साल के लोग कर रहे हैं, नहीं, हर एज की जगह पे चीटिंग है, रिश्ते टूट रहे हैं और लोग सेटिस्फाइड नहीं है। एंड प्यार ना सबकी ज़िंदगी में है नहीं, मुझे ऐसा फील।
और इसमें ज़्यादातर नंबर अरेंज मैरिज वाले हैं, लव मैरिज वाले भी हैं?
आ, इसका रेशियो मैं शायद नहीं दे पाऊंगी क्योंकि <laughs> मैंने कभी पूछा नहीं आपकी लव या अरेंज, क्योंकि मेरा पर्पस होता है सॉल्व करना। तो मुझे ये तो नहीं पता कि लव थी कि अरेंज थी, लेकिन हाँ मुझे ये पता है कि हर एज में है। एंड हाँ मेरे को लगता था लव मैरिजेस में नहीं होगा, बट अगर हम एक रेशियो समझें भी कि अगर मैं थोड़ा कैलकुलेटिव भी हूँ तो लव में शायद केसेस ज़्यादा हैं। बिकॉज यू नो लोग, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जब हम लव की बात कर रहे हैं, मैं कवर करना चाहूँगी। आपने नोटिस करा होगा लोग अटैचमेंट्स को प्यार समझते हैं। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम कभी उस चीज़ पे ध्यान नहीं देते हैं। जैसे आपने बेस्ट फ्रेंड्स,
लोग उस लेकिन डिफरेंस नहीं समझ पाते ना लोग, वो कैसे समझे, पता ही नहीं चलता क्या डिफरेंस।
वही बता रही थी, डिफरेंस ये है कि अगर आप किसी के साथ रह रहे हो, फॉर एग्जांपल आपकी फीमेल बेस्ट फ्रेंड है, <laughs> अगर आप उसके साथ रह रहे हो, बात कर रहे हो, बैठ रहे हो, समझ रहे हो उस इंसान को, आपको उसकी हैबिट होने लग जाएगी। एक होता है इन्फैचुएशन, अट्रैक्शन, जो हमें किसी को देख के हो जाता है, कोई हमें सुंदर लग जाता है, किसी की हमें आदत अच्छी लग जाती है, उसे बोलते हैं इन्फैचुएशन। चलो जी रिलेशनशिप में आ गए, साथ रहने लग गए, हैबिट हो गई, अटैचमेंट हो गई, वो अटैचमेंट है। और आपने सोचा होगा ना, लोग ऐसे आते हैं यार अब तो वो मुझसे प्यार ही नहीं करता, अब हमारे बीच में वो रिश्ता ही नहीं बचा। आप, आपने अपने फ्रेंड्स में भी ऑब्जर्व किया होगा कि अब तो वो प्यार ही नहीं है, अब तो यार एकदम से मुझे इग्नोर कर रहा है, अब तो वो मुझे ब्लॉक कर रहा है, अब तो वो बात ही नहीं करना चाहता।
तो बहुत कॉमन लाइन है।
ये तभी होता है जब हम अटैचमेंट को प्यार समझ के आगे ले जाते हैं। प्यार ऐसी चीज़ होती है जब हम किसी के फ्लॉज को अंडरस्टैंड करें। जैसे होता है ना कि इसमें ये खामी है, हमें वो भी पसंद आ रही है। एक बंदा गलत होके भी ना हमें कभी गलत महसूस नहीं होता उसके अराउंड, हमें ऐसा लगता है कि नहीं ये सही है, उसके लिए हम अपने अंदर चेंजेस करेंगे तो वो लव है। और सेकंड चीज़ होती है वन साइडेड लव, <laughs> मतलब ये तो सभी को हुआ होगा, आई थिंक ये सभी को हुआ होगा।
ए दिल है मुश्किल है।
उसमें ये होता है कि हम किसी को तो अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं बट वो इन रिटर्न नहीं देता, फिर हम होते हैं अरे यार उसने ब्लॉक कर दिया, अरे यार वो बात नहीं कर रहा। तो दो चीज़ें समझनी ज़रूरी है कि भीड़ में भी क्या आपको वो इंसान याद आ रहा है या जब वो सामने है तभी आ रहा है। उसने आपको पाँच चार पाँच महीने से ब्लॉक करके रखा है, क्या फिर भी वही सेम प्यार है? वो चीज़ प्यार है, नहीं तो वो अटैचमेंट है।
एक तीसरी चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा इसमें, जो आपने दो तो बताई, तीसरी क्या ऐसा भी होता है मुझे बताओ कि बहुत से लोगों का, आई एम श्योर व्यूअर्स का भी ये एक माइंड में कहीं ना कहीं क्वेश्चन होगा कि प्यार वो किसी एक से करता है या करती है, लेकिन फिर भी वो उसने चीट कर लिया एक रात के लिए, कैसे कभी भी कुछ मतलब कैसे भी कैसे चीट कर लिया, बट वो प्यार एक से करता है।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
क्या ये पॉसिबल है अगर तुम किसी एक से प्यार करते हो फिर भी तुम्हें तुम्हारा इनर सेल्फ अलाउ करेगा चीट करने के लिए, तो क्या वो प्यार है या फिर वो जो पहले वाला वो प्यार है ही नहीं?
इस पर जजमेंट देने वाली मैं कोई नहीं होती क्योंकि सबके बहुत अलग अलग पर्सपेक्टिव हैं। बट अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मैं बात करूं, वो प्यार नहीं है, चॉइस होती है। उस मोमेंट में भी अगर आप बात कर रहे हो कि मतलब एक it is a one night thing है ना, उसमें भी एक इंसान के पास चॉइस होती है पीछे हटने की। आपके पास हमेशा चॉइस होती है वो डिसीजन लेने की या ना लेने की। ये आपके ऊपर होता है कि आप ले रहे हो, वो मिस्टेक नहीं है। मतलब मैं तो नहीं स्टैंड करूँ।
हाँ वो प्यार थोड़ी हुआ।
अगर प्यार है ना तो आप उस चीज़ में आगे जा ही नहीं सकते। अगर आप गए हो तो वो फिर आपका डिसीजन है, उसको प्यार नहीं कहेंगे। अगर मैं किसी से प्यार करती हूँ तो मैं तो किसी से बात करना नहीं सोच सकती हूँ, ये तो बहुत दूर की बात है।
चलो, जो लोग इस चीज़ से एग्री करेंगे उनके काफ़ी फैक्ट्स क्लियर हो गए होंगे अब, क्योंकि
हाँ जी,
ये भी वही बात है यार, नज़र नज़र की नज़रिया है।
बहुत लोग ये सोच,
अब हमने ऐसे बहुत सारे couples देखे हैं जो ओपनली वो करते हैं ओपन रिलेशनशिप, तो वो उनकी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, उन्हें लगता है वो एक दूसरे से प्यार करते हैं और वो एक अलग चीज़ है, प्यार एक अलग चीज़ है, वो उनका नज़रिया है
मुझे तो ये सब समझ नहीं आता।
ये फिर एक बहुत ही ज़्यादा वेस्टर्न कल्चर हो गया।
यार। अब उसे वेस्टर्न का हो या तो उसे कुछ भी, उसे कंट्री वाइज नहीं तुम डिसाइड कर सकते। अगर मान ले दो लोगों में एक अंडरस्टैंडिंग बैठ गई,
मतलब हो तो इंडिया में भी रहा ही है ऐसा नहीं इंडिया में भी हो रहा है।
इन्फ्लुएंस तो वहीं का है ना।
दो लोगों में अंडरस्टैंडिंग बैठ गई कि भाई ठीक है तू और मैं एक साथ हैं और हम ऐसे हमारी नीड्स है, चलो ठीक है एक्सप्लोर करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं,
तो मेरे को लगता है उन दोनों में आपस में प्यार नहीं है फिर।
नहीं कह सकते, कुछ कह नहीं सकते।
वो फिर प्यार नहीं है वैसे।
वो वही बता सकते हैं जो ऐसा करते हैं। मैं इसलिए वही कह रहा हूँ, नजर नजर की बात है, जितनी नजर उतने नजरिए।
अगर हम उस टॉपिक पे जाएं,
पर वो प्यार नहीं है मुझे लग रहा है वो फिर नी नीड।
वो हमारी नजर से है ना।
अगर आपको
अबे फिर तो कुछ सही गलत नजरिया ही है फिर। सही गलत तो कोई चीज ही नहीं है।
दुनिया में कुछ सही गलत है ही नहीं, सब सही है।
अगर बात
किसी के लिए कुछ सही है, किसी के लिए कुछ,
कुछ गलत है,
अगर आपको ऐसा करना ही है तो फिर रिलेशनशिप में किसी को कमिटमेंट दे क्यों रहे हो, फिर एक्सप्लोर ही करो। एक ओपन रिलेशनशिप मुझे तो समझ नहीं आता।
वही बात।
हाँ मतलब अपने पार्ट मतलब शादी मत करो यार।
शादी मत करो, काफ़ी लोग बोलते हैं
और लड़कियाँ डेट कर
बहुत लोग करते भी ऐसा, शादी नहीं करते, जिसको जैसा समझ में आ जाए ठीक।
मतलब वही है, ये सर्कल ही है फिर घूम फिर के बात।
मतलब मुझे को लग रहा है शादी में बंद के करना वो गलत चीज है कि शादी के बाद कर रहे हो रिलेशनशिप में कर रहे हो।
वो चीज़ गलत है। आप शादी तभी करो, मतलब ऐसा होता था ना पहले काफ़ी, मतलब मैंने तो खुद देखी हैं बहुत सारी शादियाँ हैं पहले ज़माने की, मतलब लाइक हमारे से पिछली से पिछली जनरेशन की जो थी, सब कहते थे अरे ये तो पूरी शादी वर्कआउट कर दी, डिवोर्स नहीं होते थे उसमें, क्योंकि उसमें एक बंदा कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा होता था। मैं जेनरिक नहीं हो रही हूँ कि लड़की ही कर रही होती थी, एक इंसान कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा होता था। आजकल क्या है कि हर बंदा अपना स्टैंड लेना जानता है, तो वो चीज़ वर्कआउट नहीं कर रही है। पहले तो शादी कर ली for the sake of getting married, लेकिन जब शादी हुई या शादी में जब हमने सोचा तो वो चीज़ फिर वर्कआउट नहीं करती है, क्योंकि आपको पता नहीं है कि अरे आप पूरी ज़िंदगी बिता सकते हो उसके साथ।
आजकल आजकल लोग चीजें देख के ही तो प्यार कर रहे हैं देख रहे हैं अच्छा इसका
कंडीशनल,
हाँ ये अच्छा है, ये तो ट्रू है,
अच्छा है मतलब बहुत वो हो गया है प्यार का कि इसके पास गाड़ी है तो ठीक है इससे प्यार कर लेते हैं इसके साथ
ये लड़कों में भी है,
यार ये
जिंदगी चल
लड़कियों में भी है।
वैसे आजकल नहीं, ये तो कब से चलता आ रहा है यार, ये तो है ही।
पर इस इस बेसिस पे आपको सच्चा प्यार नहीं हो सकता ना फिर अगर आप इस बेसिस पे प्यार की वो रख रहे हो नींव ही तुम्हारी ये है तो फिर वो सही थोड़ी है।
वो तो फिर कंडीशनल हो गया।
हाँ।
वही ना, फिर वो अटैचमेंट है।
मीटिंग your needs, तुम अपनी नीड्स को मीट कर रहे हो, मतलब ये
हाँ।
मुझे किसी ने कहा था कि हम शादी अपनी यंगस्टर यानी जवानी के लिए नहीं करते हैं, बुढ़ापे के लिए करते हैं।
डील हो गई।
तो आफ्टर योर थर्टीज थर्टी फाइव ना लोगों का एक माइंडसेट हो जाता है कि अब पार्टनर चाहिए, अब वो पेरेंट्स का हाथ हटेगा सच से तो बच्चे भी चाहिए टू लुक आफ्टर। तो लोग ज़्यादातर इसलिए शादी करते हैं, बट शादी करने के बाद भी ना उनका वो अटैचमेंट नहीं हो पाता उस इंसान से, तो दे टेंड टू चीट, फिर वो चीट की तरफ जाते हैं, पार्टनर बदलते हैं, बाद में रिग्रेट्स होते हैं या डिवोर्स होते हैं, फिर वो तो rest is history.
Moral of the story ये है कि अगर इंसान सेल्फ अवेयर रहे ना कि मुझे क्या चाहिए, मुझे क्या पसंद है, तो आधी चीज़ें वहीं सॉर्ट हो जाएं। इंसान को खुद से प्यार है, खुद की कदर है, तो दूसरे की भी करेगा। अपना ही नहीं पता साला क्या है हिसाब किताब, और दूसरे की ऐसी तैसी कर देते हैं।
आपके साथ ऐसा हुआ है कि कभी-कभी मेरे साथ तो हुआ है, मेरे सारे फ्रेंड्स एक टाइम पे कमिटेड हो गए थे, तो मुझे भी लगा मुझे भी चाहिए बॉयफ्रेंड। मतलब उस टाइम मुझे ज़रूरत नहीं थी कि कोई ऐसा आ रहा है जिससे मुझे प्यार हो रहा है।
कभी नहीं हुआ ये क्या घटिया चीज़।
ये मेरे साथ तो
बारहवीं में भी नहीं हुआ हमारे साथ। मतलब मेरे साथ तो मैंने तो कभी सोचा नहीं ऐसा।
ऐसा हो जाता है, तो उस केस में भी ना लोग रिलेशनशिप में आ जाते हैं, वो वर्कआउट नहीं।
वो तो करेगी ही नहीं जब तुम किसी के प्रेशर में आके
ये चीजें लड़कियों में ज्यादा होती हैं, देखा देखी कि उसका बॉयफ्रेंड तो ये कर रहा है, उसके लिए मेरे को भी चाहिए यार, आई आल्सो नीड।
मैं भी ये करूंगी, इस लड़की की ज्यादा बात हो रही है, मेरी भी बात हो तो मैं भी
लौंडे ये सोचते हैं यार ये लौंडा तो आजाद है साला, इधर उधर मजे ले रहा है, मैं भी काश खुला सांड होता तो मजा आता जिंदगी जीने का।
नहीं, हर लड़का ऐसे नहीं सोचता,
हाँ हाँ वही वही बात है, तरह तरह
लेकिन मुझे ऐसा लगता है जो रिलेशन,
हाँ
दुनिया साली रंगीली है, यहाँ बहुत कुछ है, वैरायटी वैरायटी है, बहुत वैरायटी है, मजा है, मजा, एंजॉयमेंट है लाइफ एक
बहुत वैरायटी है और बच के चलो ज़िंदगी।
मतलब आप लोगों को कभी डेट नहीं करना, आप लोगों को कभी
है।
What do you mean date नहीं क्यों नहीं करना?
यार हमने तो डेट ही करा है सारी जिंदगी।
<laughs> अच्छा,
अब तो ब्याह ही होगा सीधा हमारा।
मतलब पूछ रही हूँ कि आपको डेट करना है, आपकी शादी करनी है डायरेक्टली?
अभी काम करना,
हाँ अभी काम करना है।
ये फोकस है,
चलो let's do some live tarot card reading.
Live tarot हो जाए, पर टैरो का क्वेश्चन क्या पुटअप करें?
डिपेंड करता है कि किसकी करनी है।
यार देखो जब बात यहाँ काम की हो ही रही है हमको तो काम के अराउंड ही कुछ पूछ लेते हैं, है ना?
सो, किससे स्टार्ट करना है पहले?
ऐसा कर सकते हैं तीनों का काम, मतलब तीनों का ही
क्वेश्चन एक है।
um, तीनों का नहीं, एक एक करके ही कर पाऊँगी।
ऑल राइट
मैं निकालूंगा कार्ड, आप निकालोगे?
मैं तो खुद ही निकालती हूँ, आप चाहो तो।
नहीं नहीं आप ही निकालो। आप शफल करते वक्त जो निकल रहे हैं वो पिक कर लेंगे।
ये ये, ये तरीका होता है।
सबका सबका तरीका अलग होता है, मैं ऐसे ही निकालती हूँ। फिर ये फ्यूचर होगा तो आप लोग मुझे मैसेज करना कि हाँ ये ओके। सो शुभम, अगर मैं पास्ट में बात करूँ तो वो अब बहुत जेनरिक नहीं होगा, थोड़े से स्टेटमेंट आपको जेनरिक लगेंगे, बट जस्ट सेइंग कि पास्ट में अगर मैं आपके करियर की बात करूँ, जस्ट योर करियर, तो चीज़ें ऐसी थी कि कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी जो एकदम सडन आपकी विश कम ट्रू हुई थी। वो कोई इवेंट हो सकता है, वो कोई कुछ भी हो सकता है, बट एक सडन ऐसा था। अब ये पास्ट पिछले छः महीने तक चले जाओ, एक साल तक चले जाओ, बट कुछ है जो हैप्पीनेस था। बट हर्मिट की एनर्जी है, हर्मिट की एनर्जी हमें क्या बताती है? हर्मिट की एनर्जी हमें ये बताती है कि कहीं ना कहीं ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर अपने कर, एक एग्जांपल देती हूँ तो आप रिलेट कर पाओगे। मैं अपने करियर की बात करूँ तो शायद मुझे बहुत पहले कोई मेरे को अपना स्टूडियो अपार्टमेंट लेना था बट मैं उसे ले नहीं पाई, पर मेरे पास अपॉर्चुनिटी आई थी। सो इन द पास्ट आपके पास अपॉर्चुनिटी आई थी जो कि काइंड ऑफ आते आते रह गई थी या पूरी नहीं हो पाई थी, कुछ ऐसा सा है। एट प्रेजेंट अगर मैं बात करूँ तो six of wands and knight of pentacles in reverse, जो चीज़ें थोड़ी सी डिले थी शायद अभी चल पा रही हैं या मे बी अब स्टार्टअप हो रहा है क्योंकि चीज़ें थोड़ी सी स्लो हुई थी थोड़े टाइम पहले या जो भी है, बट एट प्रेजेंट चल रहा है। इन फ्यूचर की बात करूँ जो मुझे मेजर बहुत अच्छा लग रहा है, किसी तरह का सडन चेंज आएगा, that will be very good. मतलब हो सकता है कि आपको कोई एडिशनल ऑफर आ जाए, आप कुछ एडिशनल करने लग जाओ, या इसी में आप लोग, क्योंकि ये तीनों से रिलेटेड आपका करियर, तो आप लोग ही कुछ अपग्रेड कर लो। आप ट्रैवल कर सकते हो बिकॉज एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, so something can be related to travel, going out, exploring, <laughs> going out.
चले Thailand.
थोड़ा सा बर्डन आएगा कि कैसे स्टेप को लेना है, कैसे लेना है, बट हाँ I do see you travelling for sure and काफ़ी चेंज आएगा।
Travelling for work,
This is about your work, it's completely about your work. So it it can involve travelling, it can involve a lot of communication. So of course आप पॉडकास्ट करते हो तो कम्युनिकेशन तो है ही, वो मैंने मेंशन नहीं करा, बट एट ऑफ वॉन्ड्स का जो कार्ड है वो ट्रैवलिंग, कम्युनिकेशन एंड ऑफर्स की बात करता है। So I see a travelling coming for you and I see, पर हाँ आपको ये होगा कि जैसे जितने आसानी से चीज़ें अभी होती हैं उतनी आसानी से नहीं, थोड़ा सा बर्डन आएगा क्योंकि चेंज आएगा। अब this can happen in next twenty one days, twenty one hours,
इकतीस को तो ट्रैवल कर ही रहे हैं, वैसे हम काम के लिए कर रहे हैं।
मैक्सिमम कितना टाइम?
maximum to three months.
Bareilly जाना ही है।
Three months.
ओ
नाइस यार, क्रेजी मैन।
तकड़ा ही कुछ तकड़ा ही सेशन बैठा।
सही है भाई, सही है, मज़ा आया इस एपिसोड में, बहुत कुछ वैल्यूएबल था। और अ, शुक्रिया करेंगे हमारा जनता का क्योंकि वो हमारे साथ जुड़े, पूरा पॉडकास्ट देखा है। एंड शुक्रिया करेंगे Mansi का, अ, उन्होंने बहुत सारी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन हमसे शेयर करी। और अगर आप लोग भी चाहते हो अपने बारे में कुछ जानना तो इनकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं और इनका जो इंस्टाग्राम है वो हम मेंशन करें डिस्क्रिप्शन में, आप इन्हें रीच आउट कर सकते हैं। और अ, हम मिलेंगे आपसे नए एपिसोड में।
कुछ कहना है आपको जाने से पहले?
Uh, जाने से पहले मुझे uh, सिर्फ एक चीज़ बोलनी है जो मैंने सोचा था कि मैं इस पॉडकास्ट में आऊँगी तो ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा, मैं बोलूँगी। काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि टैरो इज़ लाइक एक नया चीज़ है टू मेक मनी। मैंने बहुत सुना है ये, मैंने बहुत एक्सपीरियंस किया है। काफ़ी क्लाइंट्स बोलते भी हैं, काफ़ी क्लाइंट्स समझते भी हैं। काफ़ी लोगों ने बोला इट्स अ बिजनेस, ऐसा नहीं है।
अडाप्ट करने में उनको।
हाँ, उस उन लोगों को वो समझ नहीं आ रहा है कि इसके इतने पैसे क्यों हैं, क्योंकि जब हम एक रीडिंग करते हैं ना तो हम आधे घंटे तक हमें बात लेना पड़ता है उस एनर्जी को निकालने के लिए। काफ़ी हीलर्स होते हैं जिनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, काफ़ी सारे लोग होते हैं जो एक्चुअली में उस चीज़ों को फेस करते हैं, इसीलिए अमाउंट ज़्यादा होता है कि आप देखो, मैं अगर आपकी हीलिंग कर रही हूँ, मैं अपनी एनर्जी लगा रही हूँ, मैं अपने एफर्ट लगा रही हूँ, आपकी जेब से अगर टेन थाउजेंड आ रहे हैं तो आपको भी, आपके लिए भी वो एक बहुत बड़ी चीज़ है, तो एनर्जी बैलेंस हो रही है, इसीलिए प्राइस हायर होता है। तो लोग बोलते हैं ना कि अमीर लोग कर रहे हैं या आजकल यही सब कर रहे हैं, मुझे बाकी का तो नहीं पता, मुझे अपना पता है। अगर मेरे पास कोई ऐसा क्लाइंट आता है who can not pay, I reduce the price. It's not like, and I give discount.
तो बेसिक प्राइस क्या है आपका एक हीलिंग का?
हीलिंग का मैं हीलिंग्स नहीं करती, मैं स्पेल्स करती हूँ। रेकी हीलिंग्स के हैं तो reiki healing is eleven hundred and eleven rupees, angel numbers होते हैं, and spell is for five thousand five hundred fifty five. But बहुत लोग होते हैं जो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो एवरी मंथ एंड में ऑफर होता है कि इलेवन इलेवन में कोई भी स्पेल्स करा सकता है। सो, सबको चांस मिलता है, बट लोगों को लगता है ये पैसे कमाने का तरीका है। मैं उन लोगों को ये बोलूँगी कि एक बार स्पेल और हीलिंग सीख के कर लो, तो समझ में आ जाएगा why the price is high. काफ़ी लोग पैसे कमा भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि लोग पैसे नहीं कमा रहे हैं इससे, बट सब नहीं कमा रहे हैं। लोगों ने बहुत जेनेरिक कर दिया है कि ये तो पैसे कमाने का
कुछ जेन्युइन लोग भी बैठे हैं जो
हर इंडस्ट्री की बात है यार।
जो हेल्प भी कर रहे हैं। मेरे पास क्लाइंट्स हैं जिनकी मेरे पास फेस रिव्यूज़ हैं, जिन्होंने रिव्यूज़ डाले हैं, एंड बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ को बिलीव करते हैं। सो आई पर्सनली फील कि अगर मानोगे उस चीज़ को और समझोगे तो वो चीज़ वर्कआउट करेगी। It is not a money. इसको अलग तरह से देखेंगे और अगर हम अलग तरह से समझेंगे तो ये एक तरीका है जिससे हम अपनी लाइफ को बेटर कर सकते हैं। अगर मुझे ये सब टेंथ में पता होता, ट्वेल्थ में पता होता, शायद मेरी लाइफ बहुत ईजी होती एज़ कंपेयर टू योर। तो कभी-कभी ये गाइडेंस है, इट्स नॉट योर फ्यूचर. लोगों को लगता है ये तो फ्यूचर है, भगवान थोड़ी है हम जो फ्यूचर बता देंगे। So that's all. Thank you so much for having me.
Thank you जी, मजा आ गया। मिलते हैं अगले पॉड में। बाय।
सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को।
बॉय बॉय।